तो आपका ये जो सेल्फोन है, ये रेडियो वेव्स की आधार पर चलता है आपको लगता होगा आपका सेल्फोन जब ऐसे ही पड़ा है, जब आप फोन नहीं कर रहे हैं, तो ये काम नहीं कर रहा है नहीं, ये हर 30-40 सेकंड में एक बार एक रेडियो वेव भेजता है हवा में एंटना की तरफ So, constantly your phone is working, it is beaming रेडियो वेवस इधर आपके सेल्फोन से या आपके सेल्फोन एंटना के पास या करीब रहने से Over long term, आपकी हेल्फ पर बुरा असर पर सकता है So, just a few do's and don'ts, simple lifestyle changes आप इस exposure को आप रिड्यूस कर सकते हैं So, please adopt these तो क्या आपको आदत है अपना सेल्फोन आउन रखकर, अपने सिरहाने पर रखकर सो जाने की? यह बिल्कुल ही गलत आदत है, इसी वक्त तोड़ दीजे से जब आप सोते हैं, आप अपना फोन दूर रखिए चार्जिंग पे दूर रखिए और अगर आपको अलाम लगाना है फोन पर तो फोन को airplane mode पे रखिए और फिर it's okay to have it by your side क्या आपको आदत है अपना फोन यहां पर अपने दिल के करीब या अपने पॉक्ट में यहां पर रखकर पूरे दिन घूमनें की? यह बहुत गलत आदत है इसे प्लीज अपने शरीर पर लगा कर मत खूमिये you can put it in a bag या जब आप काम कर रहे हैं तो आप अपने पास एक थोड़ी सी दूरी पर टेबल पर रख लीजे but do not move around the whole day with your phone in your pocket Blackberry manual, iPhone manual में भी लिखा है अपने शरीर और फोन के बीच में अंतर 5.8 अफ और इंच ज़रूर रखिये इसका यह भी मतलब है कि हम जो यह phone चिप का कर अपने कान पर लंबी-लंबी बाते करते हैं यह भी गलत है दो cell phone companies खुद आपको बता रही हैं कि keep a distance of 5.8 अफ और इंच या 15 mm की distance पर अपना phone रखियेगा अक्सर हम phone calls अपनी गाड़ी से करते हैं कि चलो हम बैठे हैं तो यह वक्त हम अपना इस्तेमाल कर लें और cell phone पर phone करते रहते हैं यह भी गलत बात है जब आप गाड़ी में होते हैं जब आप ट्रेन में होते हैं जब आप अप ऐलेवेटर में होते हैं तो यह जो एलेवेटर है या ट्रेन है यह जो metal की sheet है, जो आपके इर्थ गिर्थ है, it acts like a microwave oven. तो यह जो radio waves है, यह वहाँ पर टक्रा कर वापस आती है, and that intensifies radiation inside the elevator, inside the car, inside a train. क्या आपको महसूस होता है कि जब आप लंबी बात करते हैं, तो आपके कान गरम हो जाते हैं? इसका यह मतलब है कि यह जो radio waves आपके फोन से जा रही है, यह आपके काहन के जो area है, यह पुरा skin, यह soft tissues, यह उनको heat कर रही है. It's like a microwave effect. तो प्लीज कीप यॉर कॉल शॉर्ट. अगर आपको लंबी बात करनी है, तो best is get a wired headset, like that. ठीक है, ताकि आपका फोन आपसे थोड़ा दूर रहे और आप अपनी बात कर सके. Wired headset, Bluetooth नहीं. अगर आपके पास choice है, landline है, तो सबसे best, आप अपना cell phone हठा दीजे, और landline से phone करिए. अगर आप phone ना करें और text करें, तो that'll be even better. एक बहुत इंपॉर्टन बात, अपना फोन बच्चों को मत दीजे, खेलने के लिए भी नहीं. बच्चे जो है, उनकी ये जो हड़ी होती है, ये बहुत ही पतली और नाजुक होती है. तो ये जो radio waves हैं, जो cell phone के लिए इस्तिमाल होते हैं, they travel through your child's brain. So, since we are not sure of the long-term effects of EMF radiation, it is better to be safe than be sorry. So, please, अपने बच्चों को phone मत दीजे. जब आपके phone पर signal weak हो, तो तब phone का इस्तिमाल मत कीजे. क्योंकि उस वक्त आपका phone बहुत रेडियेट कर रहा है, उस वक्त वो radio waves जोरों से antenna को ढूंड रही है, so that you get connectivity. ऐसे वक्त पर, जबके आपका signal low है, आप अपने phone को, preferably, इस्तिमाल मत कीजे. So, ये थे कुछ do's and don'ts, अपना लीजे and reduce your exposure to radio wave activity from your cell phones.